हिंदी में UPSC की तैयारी से संबंधित प्रोग्राम्स को देखने के लिए सब्सक्राइब करें StudyIQ IAS Hindi.
नमस्कार, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का StudyIQ IAS Hindi में। मेरा नाम है Atul Jain. तो जैसा कि आप सभी जानते ही हैं, ईरान के राष्ट्रपति ebrahim raisi साहब की मौत हो गई है एक हेलीकॉप्टर दुर्घटना में, जहां पर वो एक इवेंट के बाद लौट रहे थे, वो हेलीकॉप्टर क्रैश हो गया, उस क्रैश में उनकी मौत हो गई। और अभी तक जो है उनकी मौत पर काफी सारे देशों ने अपनी प्रतिक्रिया व्यक्त की है, जो कि एक सामान्य प्रतिक्रिया होती है किसी भी बड़े नेता की मौत पर। बहुत सारे देशों ने शोक जताया है, गहरी चिंता, गहरा दुख जताया है वगैरह। भारत की ओर से भी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने ट्विटर यानी कि एक्स पर अपनी जो प्रतिक्रिया है वो व्यक्त की है। उन्होंने इब्राहिम रईसी साहब को श्रद्धांजलि दी है और ईरान के लोगों को कहा है कि आपके दुख में हम आपके साथ हैं। इस तरह का जो एक सामान्य वार्तालाप होता है जो नेता लोग करते हैं, वही प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने भी यहां पर किया है। अब इसमें एक इंटरेस्टिंग चीज जिसको देखे जाने की आवश्यकता है वो ये है कि इब्राहिम रईसी की मौत का जियोपॉलिटिकल प्रभाव क्या पड़ेगा, भू राजनैतिक। क्योंकि देखिए ईरान इस समय कोई सामान्य देश नहीं है। ईरान एक ऐसा देश है जो कि शायद इस समय दुनिया के सबसे बड़े विवाद के केंद्र में है। भाई दुनिया का सबसे बड़ा विवाद इस समय आप किसे मान सकते हो? इजराइल और गाजा के विवाद को मान सकते हो। और जैसा कि आपने अभी कुछ दिनों पहले देखा था कि इजराइल और ईरान में आपस में मिसाइलों का जो है हमले हुए थे, है ना। इन्होंने इजराइल ने सीरिया पर हमले किए थे ईरान के काउंसलेट पे, जवाब में ईरान ने हमले किए थे, फिर इजराइल ने भी हमले किए वगैरह वगैरह। ये सारी बातें तो आपको पता है। तो ऐसे पूरे तनाव के माहौल में अगर जो एक केंद्रीय देश है उसके राष्ट्रपति की मौत हो जाए, वो भी एक दुर्घटना में, प्राकृतिक मौत नहीं, मतलब प्राकृतिक तो नहीं कह सकते, दुर्घटना ही है, आ, लेकिन तो ऐसे में इसके जियोपॉलिटिकल इंपैक्ट क्या हो सकते हैं, इसके प्रभाव क्या हो सकते हैं दुनिया पर और भारत पर इसके प्रभाव क्या हो सकते हैं, क्योंकि भारत के भी ईरान के साथ संबंध अच्छे खासे हैं। तो अगले पांच सात मिनट में हम खाली इस बात को समझने की कोशिश करेंगे कि आने वाले दिनों में क्या प्रभाव इसके हमको देखने को मिल सकते हैं। लेकिन उसके पहले मैं आपको बता दूं कि भाई 20 तारीख जो है वो हमारे P2I यानी कि आज हमारे P2I batch, इस मॉर्निंग बैच से जुड़ने का लास्ट डे है। तो भाई आप एजे लाइव कोड लगा के इस बैच से आज ही जुड़ जाइए 27,999 में, ठीक है। इसमें आपको रोज तीन घंटे की लाइव क्लास मिलेगी, मेंटोरशिप मिलेगी, डेली प्रैक्टिस क्वेश्चंस मिलेंगे प्री और मेंस दोनों के, और साथ के साथ इसमें आपको जो है 18 किताबें आपके घर पहुंचेंगी। और अगर आप प्री क्वालिफाई करते हैं तो मेंस की तैयारी के लिए आपको हम दिल्ली बुलाएंगे।
आपका रहना, खाना, पढ़ना सब इसी बैच के अंदर समावेशित होगा। तो आज ही जुड़ जाइए, बिल्कुल देरी मत कीजिए। चलिए अब एक बार चर्चा पे आते हैं कि भाई रईसी साहब की मौत जो है उसके क्या प्रभाव हमको देखने को मिल सकते हैं। तो भाई देखो, बहुत सीधी सीधी बात है, अभी तक जो प्रतिक्रियाएं आई हैं उनमें लगभग सभी देशों ने दुखद प्रतिक्रिया दी है। एक अमेरिका की प्रतिक्रिया अभी तक आई नहीं है। अमेरिका ने बस ये कहा है कि हमने राष्ट्रपति बाइडेन को इस परिस्थिति से अवगत करा दिया है, वो भी दुर्घटना के समय उन्होंने कहा था। उसके बाद जहां तक मेरी जानकारी है, बाइडेन साहब ने अभी तक कोई ऑफिशियल, कोई आधिकारिक प्रतिक्रिया दी नहीं है। अब देखिए, इसमें सबसे पहली तनाव की स्थिति तब बन सकती है अगर इसमें किसी प्रकार की साजिश पाई जाए। जो सबसे पहला तनाव की स्थिति बन सकती है वो बनेगी तब अगर ऐसा किसी को लगे कि भाई ये जो पूरी उनकी मृत्यु हुई है, इस मृत्यु में किसी प्रकार की साजिश है। अगर मान लीजिए अभी जैसे अभी तक जो कहा जा रहा है वो ये कहा जा रहा है कि इब्राहिम रईसी की जो मौत है वो मौत पूरी तरह से एक दुर्घटना है, ऐसा अभी तक माना जा रहा है। हालांकि निश्चित तौर पे कोई भी बड़ा आदमी मरता है, जांच होती है, आ, लेकिन अगर ऐसा मान लीजिए कोई जांच में किसी भी तरह का अंदेशा पाया गया कि किसी भी तरह से उनको मारने की साजिश की गई थी या ऐसा कोई संदेह भी उत्पन्न हुआ, तो निश्चित तौर पे जो एक आपका तनाव है, जो क्षेत्रीय तनाव है, वो एकदम चरम पर पहुंच जाएगा, इसमें कोई डाउट नहीं है। अगर ऐसा कुछ भी पाया गया तो अगर ये एक्सीडेंटल डेथ है जिसकी संभावना लग रही है अभी तक, अभी तक सबका वर्जन यही है कि मौसम बहुत खराब था, वहां पे बहुत धुंध थी, बहुत कोहरा था, बहुत ज्यादा बादल थे, इस कारण से शायद उनका हेलीकॉप्टर की दुर्घटना हो गई। तो अगर ऐसा ही रहता है तो ठीक है। अगर ऐसा पाया जाता है कि किसी प्रकार से किसी की साजिश है, किसी व्यक्ति ने, किसी देश ने, किसी संस्था ने उनको मारने का प्लान बनाया है, तब निश्चित तौर पे आ, किसी भी परिस्थिति से इनकार नहीं किया जा सकता। क्षेत्रीय तनाव इतना बढ़ जाएगा कि उसको नियंत्रित कर पाना शायद बहुत ज्यादा मुश्किल हो जाएगा, इसमें कोई डाउट नहीं है। दूसरा बिंदु, तो पहला बिंदु तो यह है कि अगर साजिश पाई गई तो निश्चित तौर पे कुछ ना कुछ बहुत बड़ा जियोपॉलिटिकल विवाद आपको इस क्षेत्र में देखने को मिलेगा, उसको फिर कोई नहीं रोक सकता। दूसरा बिंदु क्या है कि देखिए, इस बात को भी समझिए कि हम दूसरा बिंदु जो ले सकते हैं वो हम अमेरिका के सापेक्ष ले सकते हैं कि इस बात को आप इब्राहिम रईसी की एक सफलता मान सकते हैं कि अमेरिका ईरान के साथ बहुत खराब संबंध होते हुए भी ईरान पर हमला करने से इजराइल को रोक रहा था। यह तो आपको पता है, यह आपको मैं पहले पढ़ा चुका हूं। जब ईरान और इजराइल के बीच मिसाइलों का आदान प्रदान हुआ, दुनिया भर का विवाद हुआ, तो उस समय क्या हुआ, इन मिसाइलों को रोकने की कोशिश की गई। ये प्रयास अमेरिका ने यहां तक भी कह दिया कि यार और कुछ मत करो, यहां तक कि अमेरिका ने इजराइल से संबंध खराब होने की कगार तक जाकर राफा पर हमला करने से इजराइल को रोकने की बात कही। ईरान पर भी आगे बहुत बड़ा हमला अमेरिका ने नहीं होने दिया। इस बात के पर्याप्त साक्ष्य है कि बाइडेन साहब खुद ईरान नहीं गए, लेकिन उनके अधिकारी जो हैं, उनके डिप्लोमेट्स जो हैं, वो ईरान से निरंतर संपर्क में थे। तो रईसी साहब की जो सरकार थी और बाइडेन साहब की जो सरकार थी, दोनों में एक प्रकार की अंडरस्टैंडिंग थी। मैं ये तो नहीं कहूंगा बहुत अच्छे संबंध थे या कुछ था, लेकिन एक प्रकार की अंडरस्टैंडिंग थी कि यार युद्ध को ज्यादा भड़कने मत दो। अब जो नई सरकार बनेगी, जबकि याद रखिएगा रईसी साहब बहुत हार्डलाइनर थे, ये याद रखिएगा, कोई पश्चिम की तरफ नरम व्यक्ति नहीं थे वो, पश्चिम की तरफ बहुत कठोर उनका स्टैंड था। उसके बाद भी जो है अमेरिका के सापेक्ष क्या है, एक उनकी समझ थी, मतलब एक जिसको हम कहते हैं ना अंडरस्टैंडिंग, कि दोनों पक्षों की एक अंडरस्टैंडिंग थी कि यार विवाद को नाहक बहुत ज्यादा नहीं बढ़ाना है, कोई फायदा नहीं है। ये अंडरस्टैंडिंग आने वाली सरकार से किस तरह रहती है, इस पर बहुत कुछ निर्भर करेगा कि भाई आने वाली सरकार से ये अंडरस्टैंडिंग बनती है या नहीं बनती, इस बात पर बहुत कुछ निर्भर करने वाला है। अब मान लीजिए आगे जो सरकार बनती है वो अमेरिका के साथ ये अंडरस्टैंडिंग विकसित नहीं कर पाती, तो इस क्षेत्र में तनाव आपको बढ़ता हुआ नजर दिखाई दे सकता है। हालांकि यह माना जाता है कि माफ कीजिएगा, इजराइल बोल दिया, ईरान में शक्तियां जो होती हैं वो वहां के धार्मिक नेता के हाथ में काफी हद तक होती हैं। तो चूंकि वहां पर आयतुल्लाह अली खमेनी ने कहा है कि शासन वैसे ही चलेगा, तो अभी भी आयतुल्लाह अली खमेनी जो है वो वहां पर निर्णय लेंगे, और उनके निर्णय लेने के कारण जो है वो, वो तो वही है, वो व्यक्ति वही है, तो उस कारण से ऐसा माना जा सकता है कि ठीक ठाक कंटिन्यूटी, एक ठीक ठाक सततता जो है वो इस पूरे क्षेत्र में बनी रहेगी। इस बात को लेकर ज्यादा संदेह अभी तक नहीं माना जा सकता। तो ठीक है, अमेरिका को लेकर यह एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज है। अब अगर हम बात करें भारत की, यार देखो भारत को जो है अब थोड़ा सा एक भारत पर इसका प्रभाव पड़ सकता है कि वहां आने वाली सरकार किस तरह की बनेगी। जैसा कि हम जानते हैं भारत एक ऐसा देश है हमारे अमेरिका से भी अच्छे संबंध हैं, हम अमेरिका के भी मित्र हैं, हमें कोई दिक्कत नहीं है अमेरिका से, हम ईरान के भी मित्र हैं। और अभी पिछले हफ्ते की बात है ना, जब हमने चाबहार पोर्ट को लेकर पूरा एक अग्रीमेंट साइन किया था, याद है कि नहीं याद है आपको? आपको मैंने ही पढ़ाया था। चाबहार पोर्ट को लेकर हमने पूरा एक अग्रीमेंट साइन किया था और उस अग्रीमेंट को लेकर अमेरिका ने कहा था कि हम प्रतिबंध लगा देंगे, तो जयशंकर साहब ने कहा था कि नहीं यार देखो सबको लाभ होगा। तो भारत की रणनीति क्या थी? भारत के ईरान के साथ मधुर संबंध थे।
भारत को ईरान के साथ कोई ऐसी दिक्कत नहीं थी और भारत ने कभी भी पश्चिमी गठबंधन को ज्वाइन इस हद तक नहीं किया कि हम ईरान से शत्रुता कर लें या हम ईरान के साथ कोई व्यापार ना करें। ऐसा भारत ने कभी भी नहीं किया। भारत ने कभी इस बात को नहीं माना, कभी इस चीज को स्वीकार नहीं किया कि यार हम जो है ऐसा कुछ कर लेंगे कि हम ईरान के साथ ऐसा दुश्मनी कर लें और पश्चिम के साथ ऐसा समझौता कर लें। यह भारत ने कभी भी नहीं किया। और ईरान ने भी इस बात को समझा कि भारत जो है वो अपना स्वतंत्रता का हिसाब किताब रखता है, भारत जो है पश्चिम के भी साथ है लेकिन हमारा भी शत्रु नहीं है। तो मैं आपको पहले भी कई बार बता चुका हूं कि भारत जो है वो काफी हद तक ईरान के साथ मित्रता का भारत को लाभ होता था, क्योंकि ईरान के पाकिस्तान के साथ बहुत अच्छे संबंध नहीं है, इस बात को भी याद रखिएगा। तो इसका भी भारत को कई बार लाभ होता था। तो अब ये नई सरकार जो आएगी ईरान की, ईरान की नई सरकार आएगी, उसके साथ भारत की अंडरस्टैंडिंग, भारत की समझबूझ कैसी बनेगी, ये एक देखने वाली बात होगी कि कहीं ये सरकार जो है किसी कारण से पाकिस्तान के साथ ना हो जाए या हमको अमेरिका का मित्र मानते हुए हमारे साथ भी शत्रुता ना करने लगे। इस बात का भी हमको एक ध्यान रखना होगा, इस बात पर भी हमको नजर रखनी होगी। लेकिन जैसा कि मैंने पहले कहा कि ईरान का जो शासन प्रशासन होता है उसमें धार्मिक नेता जो होते हैं वहां के अयातुल्लाह, उनका बहुत बड़ा एक एक से है, उनका बहुत बड़ा प्रभाव है उनका। तो इस बात की पर्याप्त संभावना है कि राष्ट्रपति रईसी की मौत के बाद भी वहां पर जो है बहुत ज्यादा आपको विदेश नीति में परिवर्तन देखने को ना मिले, इस बात की भी पर्याप्त संभावना है। तो इस बात को लेकर अगर कुछ बदलाव होता है, कोई नई चीज होती है, तो आपके सामने सबसे पहले मैं ही लेकर आऊंगा। ठीक है, चलिए अभी के लिए इतना ही। आपको एक बार फिर बता दूं कि भाई हमारा P2I बैच जो है 17 मई को शुरू हो चुका है, दो क्लास छूट चुकी है आपकी, याद रखिएगा। लेकिन एजे लाइव कोड लगा के सत्ताईस नौ सौ निन्यानवे में आप अभी भी जुड़ सकते हैं। जो क्लास छूटी है उनकी रिकॉर्डिंग मिल जाएगी। रोज तीन घंटे की live class, mentorship, daily practice question, pre और मेंस दोनों के मेंस के क्वेश्चंस का इवैल्यूएशन, प्री मेंस की टेस्ट सीरीज, 18 किताबों का सेट। और अगर आप प्री क्वालिफाई करते हैं तो आपको दिल्ली बुलाया जाएगा, आपका रहना, खाना, पढ़ना सब कुछ इसी खर्चे के अंदर समावेशित होगा। तो आज ही आप एजे लाइव कोड लगा के इस बैच से जुड़िए और अपनी तैयारी को एक सही आकार प्रदान कीजिए। इस चर्चा से जुड़ने के लिए आप सभी का बहुत-बहुत धन्यवाद।
हिंदी में UPSC की तैयारी से संबंधित प्रोग्राम्स को देखने के लिए सब्सक्राइब करें StudyIQ IAS हिंदी।